ICC World Cup के schedule का एलान हो चुका है इस बार टोनामेंट भारत की मेजबानी में खेला जाएगा जिसकी शुरुआत 5 अक्टूबर से होगी महीं World Cup का पहला और आखरी मुकाबला एहमेदाबाद के नरेंदर मोदी स्टेडियम में खेला जाएगा World Cup के टिकेटों की विक्री एक जुलाई से शुरू होगी वहीं क्रिकेट फैन्स को जल्द ही ICC इसके बारे में जानकारी देगी ICC हो सकता है कि अपनी ओफिशल वेबसाइट पर आनलाइन टिकेट बेजे टिकेटों की कीमत सौ से पचास हदार रुपए होने की उमीद जताई जा रही है टीम इंडिया की T20 कैप्टन हर्दिक पांडिया को लेकर 1983 वर्लकप विजेता कप्तान कपिल देव ने बड़ी बात कही है कपिल देव के मताबिक हर्दिक पंडिया बहुत जल्द चोटल हो जाते हैं और इसी वज़े से उनको लेकर एक डर बना रहता है T20 वर्लकप 2022 में पाकिस्तान के खिलाफ मिली जीत के बाद आर अश्विन ने किया विराट कोली पर बड़ा कुलासा और वो मैच अब तक के सबसे रोमांचक और यादगार मैचों में से एक था पूर्व क्रिकेटर डवलुवी रमन ने चेतशर पुजारा को लेकर दिया बड़ा बया डवलुवी रमन ने कहा कि पुजारा ने भारती क्रिकेट के लिए बहुत कुछ किया है डवलुटीसी फाइनल में उनके खराब प्रदर्शन ने उन्हें टीम से बाहर कर दिया है एन्सीय में वेस्ट इंडीस दौरे की तैयारी करही है टीम इंडिया कुलदीब यादव और चहल भी जोटे हैं दौरे की तैयारियों में प्रेक्टिस सेशन के बीच दो तस्वीरें चहल ने सोशल मीडिया पर पोस्ट इन तस्वीरों में कुलदीब को परिशान करते दिख रहे हैं युजबंदर चहल वेस्ट इंडीस दौरे पर साथ दिखाई देगी या जोड़ी भारती महिला टीम के नए हैट कोच का एलान जल्द ही किया जाएगा रिपोर्ट्स के मताबिक विसी स्याई न टीम के अगले हैट कोच के लिए नामों को शॉटलिस्ट कर लिया है अमोल मजूमदार और तुशार अरोथे जैसे दिखजों को इंटर्व्यू के लिए शॉटलिस्ट किया है और ये इंटर्व्यू दीस जूम को होगा भारती क्रिके टीम के मेंटल कंडिशनिंग कोच पैडी अप्टन को एक और जिम्मेदारी मिल गई है 2011 वलकप टीम के कोच रहे चुके पैडी अप्टन क्रिकेट टीम के बाद अब पैडी अप्टन को भारती रमैंस होकी टीम का मेंटल कंडिशनिंग कोच पनाया गया है होकी इंडिया ने इशन गेम से पहले अप्टन को अपने साथ जोड़ा है साथ जुलाई को BCCI करेगा एहम मीटिंग में एशन गेम्स में भारती टीमों की भागीदारी, स्पॉंसर और मीडिया राइट्स ऐसे मुद्दो पर चर्चा की जाएगी इस बैटक में BCCI के तमाम बड़े अधिकारी रहेंगे मीटिंग में रिटायर भारती क्रिकेटरों को विदीशी लीगों में खेलने की अनुमती मिल सकती है सुरिश रहना ने महिंदर सिंग धोनी को सबसे खतरनाग गेंदबाज बताया है रहना बताते हैं कि धोनी तरह तरह की गेंदबाजी करने में माहर है रहनाने आगे बताया कि अगर धोनी को टैस्ट मैच में गेंडबाजी करने का मौका मिलता तो वो इस मौके को लेने के लिए तयार रहते थे और वो इंगलेंड में गेंड को सुविग कराने में सक्षम थे आईफियल में राजस्तान रॉयल्स के लिए खेलने वाले इंगलेंड के जोस बटलर को फ्रेंचाइजी करोनों का ओफर देने वाली है इस ओफर के अंदर राजस्तान रॉयल्स ये तैग करेगी कि इंटरनेशनल शेडूल बटला को फ्रेंचाइजी खेलने से रोक ना पाए ये बैसा ही है जैसे फुटबॉल में होता है यानि इंटरनेशनल कॉंट्रेक्ट छोड़ कर अपने कलब के साथ करार करना एशेस सीरीज खेल रहे औस्टेलिया के स्कार्ट बॉलन को मिली खुशखबरी बीच एशेस के दोरान बिग बैश लीग टीम से मिला ओफर स्कार्ट बॉलन को बिग बैश लीग के आगामी सीजन से पहले मेलबर्न स्टार्स के साथ तीन साल का करार किया है बॉलिड ने बताये के मेलबल स्टार्स के चार्ट जुड़ना बहुत अच्छा है।